Hello everyone, how are you all. तो आई होप सभी आप घर पर अच्छे होंगे और अपनी अपनी प्रिपरेशन जो है lnipe Enterence की वो कर रहे होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लास्ट टू लास्ट ईयर के कुछ क्वेश्चन पेपर्स जो मॉडल पेपर के रूप में दिए गए थे, ठीक है, और उसको डिस्कस भी किया था, मतलब डिस्कस तो नहीं किया मैंने, इसको अपलोड किया था अपने telegram चैनल पर। तो बहुत लोगों की डिमांड थी कि सर इसका आंसर की भी बताइए हमें कि कौन सा, इसको डिस्कस भी कीजिए पूरे पेपर को। तो मैं अब आप आपके लिए लेकर आया हूँ sample paper lnipe bped Enterence का। तो बने रहिए हमारे साथ और हम आपको एक एक चीज़ अच्छे से एक एक क्वेश्चन बारीकी से बताएंगे और आपको ये भी पता लग जाएगा कि कौन सा पोर्शन से क्या आता है। देखिए, question paper discuss करने का एक, एक ये एक अच्छा आपको बेनिफिट मिलता है कि आपको पूरा समझ में आ जाता है कि ये जो lnipe है या फिर ये जो चीज़ है ये कहाँ से पूछता है, किस एरिया से ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, तो ये चीज़ क्लियर हो जाती है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम पूरा पेपर डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, who is the father of geometry. ठीक है, फर्स्ट वन इज एरिस्टोटल या पाइथागोरस या यूक्लिड, यूक्लिड या फिर आपका केपलर। तो जो आपका राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा यूक्लिड। ठीक है, B is the right answer. Next question देखते हैं हम, second one, who was known as as iron man of India. तो लौह पुरुष के नाम से आप सभी को जानते, आप सभी जानते होंगे, सरदार वल्लभ भाई पटेल इनको कहा जाता है। तो ये है डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी। थर्ड देख लेते हैं, the Indian to beat the computer in mathematical wizardry. ठीक है, जो एक ही महिला थी जिसने कंप्यूटर को बीट कर दिया था मैथमेटिकल में। आपको पता है कि नहीं, अभी अभी एक मूवी भी आई है उसके ऊपर, that is Shakuntala देवी। ठीक है, डी द राइट आंसर। तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ थी मैथ में, आप उसको देख सकते हैं उस मूवी में सब कुछ दिखाया है। Doctor June Law of Korea, the recipient of International Gandhi Award, is known for his service in the. तो जो जून कोरिया अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार है उनकी सेवा के लिए दिया जाता है। तो किसकी सेवा के लिए दिया जाता है, यहाँ इसने बोल रहा है। तो ये इरेडिकेशन ऑफ लेप्रोसी, कुष्ठ रोग का उन्मूलन करने की इसके लिए ये दिया जाता है। ठीक है, ये पुरस्कार। नेक्स्ट देखते हैं हम, which N B A player scored eight point scored eight point seconds of the game to lead his team to victory. किस एन बी ए प्लेयर ने अपनी टीम को जीतने के लिए नेतृत्व करने के लिए खेल के अंतिम सात सेकंड में आठ पॉइंट बना दिए। देखो बहुत बड़ी बात है ये, बास्केटबॉल में आप सेवन सेकंड्स में एट पॉइंट्स बनाना बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात है। तो ये कौन था, आप इसे बता सकते हैं, बैरन डेविस था या फिर स्टीफन मर्करी था या फिर केविन था या फिर आपका मिलर था। तो आप इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उसका हो जाएगा डी, ठीक है, मिलर। तो इसका मैं आपको कुछ टाइम क्यों दे रहा हूँ पता है मैं आपको, क्योंकि आप हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का कोशिश करें। आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे आपको क्वेश्चन गलत होगा, इससे क्या होगा आपको फिर वो चीज़ याद हो जाएगी। एटलीस्ट आप एरर कीजिए, आप उसको गलत कीजिए लेकिन अटेम्प्ट कीजिए, तो आपको याद होने में जो है वो अच्छा हो जाएगा। तो चल चलते हैं, आप हाथों हाथ कमेंट भी करते रहिए अपने क्वेश्चंस का आंसर को, ठीक है, जिससे कि आप गलत हो तो उसके बाद आप सही कर सको अपने आप को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, Jude Felix is the famous Indian player in which of fields. तो जो जूड फिलिक्स है फेमस इंडियन प्लेयर है, किस फील्ड से है? वॉलीबॉल, फुटबॉल या फिर टेनिस या हॉकी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा हमारा डी, हॉकी से है ये हमारा जूड फिलिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who among the following was an eminent painter. तो किस निम्न कौन सा प्रसिद्ध चित्रकार था? सरदा शरद किल, ठीक है, यहाँ पर वी शांतिरमन, उदय या फिर मेहर अली। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा ए, ठीक है, शरद। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, Amjad Ali Khan is associated with which of the following musical instrument. तो ये जो अमजद अली खान है किस इंस्ट्रूमेंट से हैं अपना बताना है, सरोद या वीणा या फिर वायलिन या फिर सितार। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ए, सरोद, ठीक है। तो ऐसे ही बेसिक से क्वेश्चन आते हैं इसमें जो आपके जीके से रिलेटेड होते हैं। जितनी आपके जनरल नॉलेज, आपका जनरल अवेयरनेस ज़्यादा होगी, आप उतने ज़्यादा स्कोर इसमें कर पाएंगे, ठीक है। If force is expressed in Newton and the distance in meter, then the work done is expressed in. अगर न्यूटन और मीटर में दूरी में बल व्यक्त किया जाता है तो किया गया कार्य व्यक्त किया जाता है। तो इसमें पूछ रहा है कि जो वर्क है वो किस चीज़ में नापते हैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा नॉर्मली जूल, ठीक है, जूल, क्योंकि वर्क हमेशा जूल में ही नापा जाता है। If speed of rotation earth increase weight of the body, तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर हम अर्थ की स्पीड को इंक्रीज़ कर देंगे, ठीक है, अपनी पृथ्वी की स्पीड जो है, घूर्णन की जो स्पीड है, घूमने की जो स्पीड है उसको बढ़ा देंगे, तो हमारा वेट का क्या होगा? तो वेट हमारा ऑब्वियसली डिक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है, सी। अब ये क्यों होगा, तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझिए इसका।
चीज़ हमारा जो वेट है वो दो चीज़ों से बना है, एक हमारा मसल मास है और एक जो है एक ग्रेविटेशनल फोर्स है, ठीक है। जो हमारा ग्रेविटी है 9.8 मीटर पर सेकंड की स्पीड से जो खींच रही है पृथ्वी, उसका है। अब जब स्पीड रोटेशन अपना फास्ट कर देगी तो ये जो ग्रेविटेशनल पुल है, ये जो 9.8 पर सेकंड का फोर्स जो लग रहा है वो कम हो जाएगा। फिर जब ये कम हो जाएगा तो ऑब्वियसली आपका जो वेट है वो डिक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। अब मास उतना ही रहेगा आपका, लेकिन वेट डिक्रीज़ हो जाएगा क्योंकि आपका जो वो है ग्रेविटेश ग्रेविटेशनल फोर्स वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसी के उल्टा ये भी है कि अगर वो अपनी स्पीड कर दे तो आपका वेट ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा क्योंकि ग्रेविटेशनल जो फोर्स है वो आपका बढ़ जाएगा, <clears throat> ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, fathometer is use to measure earthquakes, rainfall, ocean depth या साउंड डेंसिटी। तो बता दें आपका जो फैदोमीटर है वो आपका ओशियन डेप्थ को मेजर करने के लिए आता है, ओके, सब महासागर की गहराई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, one people one state one leader was policy of. तो देखिए ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हम बहुत ज़्यादा प्यारा सा क्वेश्चन है, पूछा जाता है काफ़ी सारे एग्जाम में। हिटलर का ये कहना था कि वन पीपल वन स्टेट और वन लीडर, मतलब एक ही व्यक्ति हो, एक ही राज्य हो, एक ही नेता हो, क्योंकि वही था ना एक जो अपना तानाशाही का जो राजा था वही था ना एक, तो ये इसका फेमस था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, name the plant important in sericulture, sericulture, okay. तो ये सेरिकल्चर में महत्वपूर्ण पौधे का नाम पूछ रहा है, क्या हो सकता है? मटर या फलियां या आपका शहतूत या केसियाँ। तो क्या होगा आपको, अब इसका ट्राई कीजिए अपने से देने का। तो शहतूत जो मलबरी होता है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the most important small scale industry in India is the textile industry, paper industry, handloom industry, jute industry. तो भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग पूछ रहा है ये, तो बहुत ही ये भी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो इसका जो अच्छा आंसर हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ना हैंडलूम, ठीक है, हैंडलूम उद्योग ये सबसे ज़्यादा मिल दे, देखता है, ठीक है, भारत में सबसे ज़्यादा मिलता है देखने को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, G fifteen is an economic group grouping of, तो किसका इकोनॉमिक ग्रुप है? फर्स्ट, फर्स्ट वर्ल्ड नेशंस का, सेकंड वर्ल्ड नेशंस का, थर्ड वर्ल्ड नेशंस का या फिर फोर्थ वर्ल्ड नेशंस का। तो ये जो उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड वर्ल्ड नेशंस का, ठीक है। Next question, which one of the following rivers is recharge by subsoil water. तो कौन सी जो हमारी रिवर है वो सबसॉइल से रिचार्ज होती है, ठीक है, कौन सी नदी से होती है, ठीक है। इन द सेंस ये पूछना चाह रहा है कि आ, हमारे क्या होता है, अक्सर हमारे जब हम उगाते हैं ना कृषि, जब हम उस पर फसल उगाते हैं मिट्टी पर, तो उसकी जो वो है उर्वरा शक्ति वो कम हो जाती है। लेकिन एक नदी इनमें से ऐसी है जो वहाँ से मिनरल्स और फाइबर्स लेकर आती है और उस सॉइल में मिला के और चली जाती है। तो ये पूछ रहा है कि कौन सा रिचार्ज करती है, ठीक है, रिचार्ज हो जाती है। तो नॉर्मली जो नर्मदा है हमारी, ठीक है, जो नर्मदा है वो यही काम करती है। वो पहाड़ों से आती है, वहाँ से अपने साथ मिनरल्स और काफ़ी सारे विटामिन्स लेकर आती है, ठीक है। तो Narmada is the right answer. Which country has this is root of all evil? तो ये पूछ रहा है किस देश ने अपने सिक्कों पर लिखा था कि सभी बुराइयों की जड़ है। यह जो है एक सिक्का, और सिक्के पर लिख दिया कि भाई ये जो है सभी बुराइयों की जड़ है। तो ये किसके, किस सिटी ने किया था, ठीक है, किस कंट्री ने किया था ये पूछ रहा है। इटली या क्यूबा या वेटिकन सिटी या रूस। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा वेटिकन सिटी। तो वेटिकन सिटी ने ही किया था। थोड़ा अजीब लग रहा होगा आपको जानकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the largest fresh water lake in India. तो फ्रेश वाटर लेक देख लेते हैं। आ, जो फ्रेश वाटर लेक पुलिकट, चिलिका या वीर वीरानम या कोलेरू। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अपना चिलिका झील। तो चिलिका झील is the fresh water, खारे पानी की सबसे बड़ी झील है, ठीक है। तो मीठे पानी की भी आपसे पूछा जा सकता है, मीठे पानी की जो होती है हमारी वुलर झील होती है सबसे बड़ी इंडिया में। आप इसको करके जाइएगा। देखिए ये जो क्वेश्चंस है ना, ये मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि इस बार भी आएंगे, क्योंकि इसमें से लगभग फोर्टी परसेंट क्वेश्चन फंसे थे लास्ट ईयर, ठीक है। अगर जैसे चिलिका झील में से, जैसे झील में से इसने चिलिका झील डाल दिया, ऐसे कुछ भी डाल सकता है, मीठे पानी की झील डाल सकता है, कोई और झील सकता है डाल सकता है, या फिर पूर्व में पाई जाने वाली झील या पश्चिम में पाई जाने वाली, कुछ भी झीलों से एक क्वेश्चन डाल सकता है। तो ये जितने भी सेक्टर है ना, उस सब के आप आसपास का सब कुछ कवर कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपका हो जाएगा तैयार। क्वेश्चन नंबर नाइनटी देखते हैं क्या है। Telecom company Nokia belongs to which country? तो नोकिया जो है किस कंपनी को बिलोंग करती है, डेनमार्क, यूएसए या स्वीडन या फिर फाइनलैंड। तो सीरियसली बताइए कौन कौन अभी तक सोचता था कि नोकिया इंडियन कंपनी है? <laughs> कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन ये इंडिया की नहीं है, फिनलैंड की कंपनी है, ठीक है, नोकिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। According to W H O the bird flu virus can not be transmitted through food cooked beyond. तो जो डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक एक खाने में जो वायरस होते हैं ना, उसको से संचालित नहीं किया जा सकता, मतलब इतने डिग्री पर अगर पकाओगे तभी वो वायरस मरेगा, ऐसा कुछ बोल रहा है, ठीक है। तो जिसका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका सेवेंटी डिग्रीज हो जाएगा, ठीक है। सेवेंटी डिग्री तक वो ना कोई वायरस, लेकिन उसके बाद सारे वायरस, सारे उसके जो हैं बैक्टीरिया सब मर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, people from which state celebrate their harvest, their harvest festival and Makar Sankranti. तो ये पूछ रहा है कि जो राज्य के मकर संक्रांति आसपास में फसल त्यौहार का जश्न कौन मनाता है, कौन सा राज्य मनाता है। तो नॉर्मली आपने देखा होगा कि मकर संक्रांति के दिन पूरी इंडिया में कुछ ना कुछ मनाया जाता है, लेकिन अलग अलग राज्यों में इसे अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। पंजाब में इसे लोहड़ी के नाम से जानते हैं, तमिलनाडु और केरला की तरफ इसे कुछ और नाम से जानते हैं, नॉर्थ ईस्ट में इसे बिहू के नाम से जानते हैं, बिहू, ठीक है। और कर्नाटक में इसे जानते हैं मकर संक्रांति। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कर्नाटक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is called blue planet. तो ये तो बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है। अर्थ आपका ब्लू प्लैनेट है, क्योंकि ब्लू अपने अपनी जो अर्थ है वहाँ पर सबसे ज़्यादा पानी है, ठीक है, इसलिए वो ब्लू दिखाई देती है बाहर से, थोड़ा दूर जाएंगे हम अर्थ के, इसलिए इसे ब्लू प्लैनेट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, one of the famous Indian sports person released his or her autobiography playing to win in the November, name the sports, sports person correctly. तो ये पूछ रहा है प्रसिद्ध खिलाड़ी में से एक ने नवंबर में अपनी आत्मकथा फ्लाइंग टू विन जारी की, खिलाड़ी को सही ढंग से नाम दें। तो फ्लाइंग पूछ रहा है ये, फ्लाइंग, फ्लाइंग टू विन किसने, फ्लाइंग टू विन जो है किसकी आत्मकथा है, किसकी बायोग्राफी है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा साइना नेहवाल, ठीक है। साइना नेहवाल की ये ऑटोबायोग्राफी है फ्लाइंग टू विन, उसने खुद ही अपनी किताब जो है बायोग्राफी लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where are the headquarters of the International Olympic Committee. तो आईओसी का हेडक्वार्टर पूछ रहा है, तो आईओसी और आईओए दोनों के हेडक्वार्टर्स आपको बिल्कुल अच्छे से करके चले, चले जाना है, ठीक है। तो आईओसी का जो हेडक्वार्टर्स है वो आपका स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। आईओसी के देखिए, आईओसी आईओए पक्का कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ये कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें मतलब नहीं छोड़ सकते इनको। स्पोर्ट्स में अगर आप जा रहे हैं तो आपसे ये पूछे ही जाएंगे, आईओसी कब बना था, कौन इसका फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था, ठीक है, अभी कौन है, आईओसी की फुल फॉर्म, आईओए की फुल फॉर्म कब बनी थी, तो ये सब पूछे ही जाने हैं। तो आप इनको तो मतलब पक्का करके रहिएगा कि ये है। For which of the following games sports term ring is not use. तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए आपको हर एक गेम्स में इसमें जो है रिंग मिलेगा, ठीक है। आप अगर जाते हो बॉक्सिंग में तो बॉक्सिंग में बॉक्सिंग रिंग मिलेगा। जिम्नास्टिक में जाते हो तो जिम्नास्टिक रिंग भी होता है, ठीक है। जिम्नास्टिक में रिंग होते हैं ना, जिसमें हम मेंस का एक इवेंट होता है, ठीक है। एक होता है आइस हॉकी, आइस हॉकी जो होता है उसमें भी रिंग होता है, बीच में सर्कल रहता है। बेसबॉल, ठीक है, बेसबॉल में जो उसका वो रहता है ना फील्ड की बात कर रहा है, ठीक है। जो ये है ये क्वेश्चन फील्ड की बात कर रहा है कि किस किस गेम में फील्ड को नहीं बुलाते हैं, क्या रिंग नहीं बुलाते हैं। तो बेसबॉल में क्या होता है, देखिए हो, होता तो ये भी ऐसे ही है, लेकिन इसमें होता है कुछ ऐसे ऐसे करके ऐसे करके शेप होता है, तो इसे डायमंड शेप बोलते हैं, ठीक है। इसको जो है डायमंड शेप बोलते हैं। यहाँ से आपको हिट करना होता है, यहाँ का प्लेयर रहेगा, यहाँ से वो हिट करेगा, तो ये डायमंड शेप इसको बोलते हैं इसके फील्ड को। तो ये इसका जो राइट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम यहीं पर। Who is the right number of gold, silver and bronze medal in the India has won in 2018 Commonwealth exam. कौन, तो देखिए कॉमनवेल्थ से ही क्वेश्चन आया था, तो मैं आपको बहुत बोल रहा हूँ ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके करंट से। करंट से आपके बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खासकर गेम से तो बहुत। उस टाइम का करंट यही था, ठीक है, 2018-19 में जब ये हुआ था तो करंट से मतलब कॉमनवेल्थ और एशियन गेम्स बहुत क्वेश्चन आए थे, रियो से भी आए थे। तो आपको जो है ये बिल्कुल पक्के करके ले आना है जो करंट में हो रहा है, ठीक है। अभी कोविड का ज़्यादा चल रहा है तो कोविड की देखिए, टेनिस के टूर्नामेंट हो रहे हैं तो टेनिस से देखिए। अभी अभी कुछ अपने मीराबाई चानू ने एक रिकॉर्ड तोड़ा है, ठीक है, अपने क्लीन एंड जर्क का, तो वो देखिए। ऐसे ऐसे क्वेश्चन मैं अपने इंस्टाग्राम पर, telegram पे, इंस्टाग्राम पे, telegram पे करता रहता हूँ अपलोड, तो आप वहाँ पर जाकर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हैं, ताकि आपको कोई भी जो अपडेट है, कोई भी जो नया चीज़ आते हैं स्पोर्ट्स में, वो आपको ना छूटे, ठीक है। वो मैं वहाँ डिस्कस करता रहता हूँ। तो यहाँ क्या पूछ रहा है, who what is the right number पूछ रहा है, तो क्या नंबर था, गोल्ड चौबीस, गोल्ड किस या इक्कीस, मतलब गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज का पूछ रहा है, चौबीस इक्कीस इक्कीस, छब्बीस इक्कीस उन्नीस, तो छब्बीस बीस बीस, तो ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। छब्बीस बीस बीस का आपका रेशियो था, छब्बीस आपके गोल्ड थे, छब्बीस बीस आपके सिल्वर थे, बीस आपके ब्रॉन्ज थे, टोटल सिक्सटी सिक्स थे, ठीक है, यहाँ पे मेडल। यहाँ देखिए क्या कह रहा है, where does the hockey man world cup two thousand eight is going to take place. तो जो मैन का हॉकी वर्ल्ड कप है वो कहाँ पर हुआ था पूछ रहा है, टू थाउजेंड एटी वाला। तो बहुत से लोग आपको शायद पता नहीं होगा, लेकिन ये जो हुआ था ना भुवनेश्वर में हुआ था। Who won the Australian, तो देखिए इसका भी आ सकता है, अभी वर्ल्ड कप 2018 में हुआ था, 22 में कहाँ होगा और कहाँ होने वाला है, कब होने वाला है, ये सब पूछ सकता है, ठीक है। मैन का भी, वुमेन का भी, अंडर 17 का भी, ठीक है। तो आप इसको पूरा अच्छे से तैयार करके जाइएगा। वर्ल्ड कप हॉकी का भी, फुटबॉल का भी और आपको इसका भी, क्रिकेट का भी, तो सबको आपका वर्ल्ड कप सबका लेकर चलना है, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं क्या कर रहा है। Who won the Australian Open 2018 tennis man single. तो टेनिस मैन सिंगल 2018 किसने जीता है, ऐसा कुछ ये पूछ रहा है, ठीक है, 2018 में। तो देखिए नॉर्मली यही आते हैं, रोजर फेडरर या या जोकोविच आएगा आपका नोवाक, ठीक है, या आपका राफेल नडाल आ जाएगा, ठीक है, या आपका कुछ ऐसे ही है। तो यही घूम फिर के यही दो तीन दो तीन आते रहते हैं, ठीक है, हर साल। तो आपको इनमें कंफ्यूज नहीं होना है बस। नॉर्मली इसमें लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, आपको इसमें बिना कंफ्यूज हुए वो सही आंसर देना है। तो इसका जो आंसर था 2018 में, तो ये रोजर फेडरर था, ठीक है, सी बोला था ना, इन तीनों में से ही दोनों से एक आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है। Athlete of which country had participated under neutral Olympic flag in 2018 win फिनट विंटर, सॉरी विंटर पूछ रहा है ये, थोड़ा सा बड़ा हो गया है यहाँ पर। तो विंटर के ओलंपिक के लिए पूछ रहा है, शीतकालीन ओलंपिक में जो प्योंगचेंग तटस्थ ओलंपिक ध्वज के तहत किस देश के एथलीटों ने भाग लिया था। तो किस देश के एथलीटों ने भाग लिया था ये आपको बताना है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन देखे हैं, रिपब्लिक, ठीक है, चेक रिपब्लिक, रिपब्लिक और स्लोवोनिया, स्लोवेनिया, रशिया और आपका अफगानिस्तान। तो उसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा रशिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। Who was the first Indian male badminton player to win China Open. तो चाइना ओपन जीतने वाला सबसे पहला इंडियन मेल कौन था, इंडिया का पहला आदमी। तो यहाँ पर जो आपका आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए पुलेला गोपीचंद जो थे वो उनके गुरु थे और ये बहुत अच्छे अपने टाइम में वो रहे हैं परफॉर्मर। अपने अच्छे अच्छे खासे उन्होंने एशियन चैम्पियनशिप और अच्छे अच्छे खासे उन्होंने जो आपकी चैम्पियनशिप्स हैं जीती हैं और उन्हीं के स्टूडेंट हैं हमारे किदम्बी श्रीकांत, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर इन्होंने जीता था, ठीक है, चाइना ओपन। और जो पीवी सिंधु हैं, पीवी सिंधु जो हैं, ठीक है, इंडियन शटलर है, बहुत अच्छी, अभी अभी उन्होंने रियो में सिल्वर मेडल लिया है और बैडमिंटन में, ठीक है, ओलंपिक में। तो वो भी आपकी ये जो पुलेला गोपीचंद है इनकी स्टूडेंट रही हैं, ठीक है, सही है क्या अभी हैं अभी भी। What was the distance of the javelin throw of Neeraj Chopra at Commonwealth Games. तो ये कि कॉमनवेल्थ गेम्स से कितने क्वेश्चन आ गए, तो नीरज चोपड़ा का पूछ रहा है कि नीरज चोपड़ा ने कितना मीटर फेंका था, उसका वो पूछ रहे हैं, ठीक है, मेजर। तो गोल्ड मेडल लेने के लिए उसने कितना फेंका था, कोई बता सकता है?
ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है बी। तो 86.47 मीटर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, who won the gold medal of women's single in table tennis at Gold Coast Olympic. ठीक है, गोल्ड कास्ट के कॉमनवेल्थ में जो, ठीक है, टेबल टेनिस में महिला के स्वर्ण पदक किसने जीता था, ठीक है, मैं वुमेन्स में पूछ रहा है। तो गोल्ड कास्ट तो देखिए कितने क्वेश्चन आ गए, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आएगा आपका मोनिका बत्रा। तो मोनिका बत्रा टेबल टेनिस की अच्छी प्लेयर है, ठीक है, लेफ्टी हैं और अच्छा, बहुत अच्छा खेलती हैं, मैंने उनका मैच देखा है, तो आप इसको ना भूलेंगे, ठीक है। वो अभी आने वाले ओलंपिक में भी वो खेलेंगी, पार्टिसिपेट करेंगे, तो होप कि उनका मेडल आए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the official mascot of FIFA World Cup. तो फीफा वर्ल्ड कप का ऑफिशियल मस्कट क्या है वो आपको बताना है अभी। आपको फ्लूको है या फिर आपका जकुमी है या फोटिक्स है या आपका जबीवाका है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा जबीवाका, ठीक है, डी। तो मस्कट आपको याद रखना, ठीक है, अभी जो गुजर गया 18 का, आने वाला 22 का और क्या उससे आगे भी, तो ये सब आपको मस्कट तो ज़रूर याद रखना है, ठीक है। मस्कट और ये आपका कहाँ हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस जगह हो रहा है, बहुत पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which team has won the Pro Kabaddi League title for the year 2017। तो प्रो कबड्डी लीग का पूछ रहा है खिताब किसने जीता 2017 में। तो प्रो कबड्डी लीग आजकल बहुत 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 ज़्यादा उभर रही है आने वाले टाइम में, देखना आने वाले टाइम में ये बहुत ज़्यादा अपने वर्ल्ड पर छा जाएगी और इंडिया का नाम सबसे आगे होगा इसमें। तो प्रो कबड्डी लीग 2017 का पूछ रहा है कहाँ हुआ था, तो पटना पायरेट्स ने ये जीती थी, ठीक है, C is the right answer. Next question देख लेते हैं क्या होता है, which sports person along with M S Dhoni offered with Padma Vibhushan in 2018। तो 2018 में जो पद्म विभूषण जीता था वो किसने जीता था, धोनी, पद्म विभूषण किसको मिला था धोनी के साथ में, ठीक है, धोनी और एक प्लेयर को और मिला था, तो कौन सा है वो प्लेयर, तो आप इसको मुझे बता सकते हैं, ट्राई कीजिए, ठीक है, मैं बता देता हूँ, पंकज अडवाणी वही राइट आंसर है, धोनी के साथ जिनको मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the colour of 25 K G weight plate use to international weight lifting event. तो 25 के जी की प्लेट का कलर पूछ रहा है, ठीक है, तो ट्वेंटी आपको सारी प्लेट का जो है कलर आपको याद रखना ही रखना है, ठीक है, तो कुछ भी यहाँ पर मिस्टेक ना करें। बेसिकली 25 के जी का जो प्लेट होता है उसका कलर आपका रेड होता है, ठीक है, रेड सी। और जो येलो कलर की जो होती है आपकी केवल और केवल 15 के जी की होती है, ठीक है, प्लेट येलो के जी। और ग्रीन आपकी जो होती है, ग्रीन आपकी 10 के जी की होती है, ठीक है, 10 के जी। और ब्लू आपका जो होता है 20 के जी की होती है।
तो ये जो वेट के कलर है, ये ओलंपिक ने डिसाइड कर रखे हैं, ठीक है, उसके ओलंपिक के हिसाब से डिसाइड कर रखे हैं। तो आप इसको ज़रूर पढ़ें कि एक होती है आपकी टू पॉइंट फाइव की होती है जो वाइट कलर की होती है, एक फाइव के जी की भी होती है, एक टेन के जी की भी होती है, एक आपके फिफ्टीन की, ट्वेंटी की, ट्वेंटी फाइव की। तो ये आपको अच्छे से याद करके होना चाहिए, ठीक है। कलर से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भाई, who is the who is the current union minister of India. तो करंट यूनियन मिनिस्टर पूछ रहा है कौन है भाई, स्मृति ईरानी या विजय गोयल या राज्यवर्धन राठौर या फिर सर्बानंदा सोनोवाल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो यहाँ हो जाएगा, ठीक है, सर्बानंदा सोनोवाल। तो ये सोनोवाल जी जो थे 2018 के हमारे वो थे sports minister, union sports minister. अभी के जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर अगर पूछे जाएँ तो आप बोलेंगे किरण रिजिजू, ठीक है। अभी जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर इंडिया के वो किरण रिजिजू हैं। तो उस टाइम का जो आंसर था वो ये था। Archery is the national sport of which country. तो आर्चरी जो है स्पोर्ट्स जो नेशनल स्पोर्ट है किस कंट्री का है, जापान है, अफगानिस्तान है या भूटान है, इंडिया है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा भूटान, ठीक है, B is the right answer. Next question, when was the Commonwealth game started. तो कॉमनवेल्थ गेम्स आपको बता दूं मैं 1930 में आपके स्टार्ट हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, who of the following following was the first recipient of the Param Vir Chakra gallantry award. तो कौन परमवीर चक्र वीर उसका पहला प्राप्त करता, तो परमवीर चक्र का पूछ रहा है भाई। सारे अवार्ड के आपको पहले पहले जो है याद करके जाना है, और अभी करंट में इस साल जिसे मिला है वो याद करके जाना है। अर्जुन अवार्ड का भी, द्रोणाचार्य अवार्ड का भी, और खेल रत्न अवार्ड का भी, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ये परमवीर चक्र का ही पूछ लिया ठीक है। तो फर्स्ट ये पूछ रहा है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा हमारा डी, मेजर समंत शर्मा। तो ये थे हमारे पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, India ranks dash on new Commonwealth Innovex index. तो ये एक इंडेक्स जारी हुआ है राष्ट्रमंडल का, कॉमनवेल्थ इनोवेशन का। तो इसमें जो इंडिया की रैंक है कितनी है ये आपको बताना है। तो इंडिया की रैंक फिफ्थ है इसमें, ठीक है। First Indian Olympic women Olympic medal winner is, तो जो इंडियन वुमेन थी ओलंपिक में मेडल आई थी फर्स्ट, वो कौन थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साक्षी मलिक और मैरी कॉम तो अभी लाई हैं, उनसे पहले एक जो लड़की थी, महिला थी, वो थी कर्णम महेश्वरी, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। Who has won the maximum men grand slam single titles in tennis. तो टेनिस का जो है सिंगल टाइटल्स पूछ रहे हैं ये किसने जीता था। तो देखिए ग्रैंड प्रिक्स में तो आएगा ही आएगा, आपको बता दूं ग्रैंड प्रिक्स में पांच होते हैं। ग्रैंड ओपन होता है आपका, फ्रेंच ओपन होता है, आपका विम्बलडन होता है, और आपका ये यूएस ओपन होता है। तो ये से मिला के आपके चार पाँच होते हैं, ये जो ग्रैंड स्लैम है। तो इन ग्रैंड स्लैम में आपको हर किसी का आना ही चाहिए, कौन सा कब जीता, ठीक है, हर साल का। तो ये अभी जो चल रहा है और लास्ट ईयर का, इतना याद कर लीजिए, हो जाएगा आपका काम। तो घूम फिर के यही आते हैं, मैंने तो आपको बताया था रोजर फेडरर या आपका नोवाक जोकोविच, राफेल नडाल, इन तीनों में से ही घूम फिर के आएँगे। इनसे बाहर तो बहुत मोस्टली रेयर केसेस में जाता है। तो देखिए रोजर फेडरर जो था 2018 का राइट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which Indian shooter won the gold medal in the women's 25 metre pistol event in Commonwealth 2018। तो 2018 के कॉमनवेल्थ में पूछ रहा है ये, ठीक है, कि किसने आपका गोल्ड में आपका गोल्ड मेडल जीता था 25 मीटर एयर पिस्टल में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा हो जाएगा अपूर्वा चंदेला, ठीक है, अपूर्वा चंदेला इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who become the only, actually इसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद हिना सिंधु होगा, तो इसका जो राइट आंसर है ये मैं श्योर हूँ इसका राइट आंसर यही होगा भाई, ठीक है, हिना सिंधु। आपका जो इसका राइट आंसर मैंने बताया था अपूर्वा चंदेला, वो राइट आंसर आपका हिना सिंधु हो जाएगा, ठीक है। हिना सिंधु ही थी जिसने 25 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who become the only second Indian after legendary Milkha Singh to qualify for 200 metre finals. Commonwealth, तो कॉमनवेल्थ में देखिए हर किसी की बस की बात नहीं है क्वालिफाई करना। तो 400 मीटर मिल्खा सिंह के बाद कौन सा ऐसा दूसरा व्यक्ति था जिसने 2018 में क्वालिफाई किया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद अनस, ठीक है, मोहम्मद अनस ने ये किया था क्वालिफाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना, who won the gold medal in 10 metre air pistol. तो 10 मीटर एयर पिस्टल में 2018 का देख लिया कॉमनवेल्थ, और उससे तो बहुत क्वेश्चन आएँगे आपके, तो आप इसको तैयार कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि किसने जीता, कितने जीता था 10 मीटर मेंस एयर पिस्टल का वो गोल्ड मेडल, ठीक है। तो ये होगा इसका राइट आंसर आपका जीतू राय, जीत राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Indian weight lifter Poonam Yadav has won the which women's weight lifting category at Commonwealth. तो कॉमनवेल्थ में उन्होंने गोल्ड मेडल लिया था, तो उनकी वेट कैटेगरी पूछ ली गई है। तो ये भी देखिए आपको पता ही होना चाहिए कि किस वेट प्लेयर ने कौन से वेट में आपका गोल्ड मेडल लिया, चाहे वो रेसलिंग हो या फिर जूडो हो या फिर आपका वेट लिफ्टिंग। तो सी सिक्सटी नाइन के जी में इन्होंने गोल्ड मेडल लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the Indian women table tennis team defeated which union bag the gold medal at Commonwealth. तो ये पूछ रहा है महिला टेनिस में किस राष्ट्र को पराजित, पराजित कर राष्ट्रमंडल खेल 2018 में स्वर्ण पदक जीता था। तो किसने जीता था भाई?
इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, we who Indian missed medal in Rio Olympic by point zero zero sorry zero point one five point. अच्छा अच्छा, तो, तो ये पूछ रहा है कि ओलंपिक में पॉइंट वन फाइव अंक से कौन से भारतीय पदक चूक गया। तो ये बहुत ही रेयर केस में हुआ था, इसका तो मुझे भी बहुत ज़्यादा दुख हुआ था, क्योंकि जो जो ये चुका था ना वो मेरा भी फेवरेट प्लेयर था, दीपा कर्माकर। दीपा कर्माकर जिम्नास्टिक की अच्छी प्लेयर रही हैं, मतलब अभी भी हैं। तो उनका जो है एक पैर फ्लैट फुट है बचपन से ही, और बचपन से फ्लैट फुट होते हुए भी लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और चमके, कहते हैं कि फ्लैट फुट जिनका होता है वो उनका बैलेंस ख़राब होता है, लेकिन फिर भी उन्होंने जिम्नास्टिक चुना और अच्छे से इतनी मेहनत करी, इतनी मेहनत करी, इतनी मेहनत करी। कहते हैं ना कि मेहनत करने के आगे ऊँचे से ऊँचा पहाड़ भी चकनाचूर होकर गिर जाता है। तो आप अगर मेहनत करेंगे ना तो मेहनत से कुछ भी पॉसिबल है। तो दीपा कर्माकर ने यही करा, मेहनत की और इतनी की कि उन्होंने आज अपना वो ले लिया, ठीक है, कॉमनवेल्थ में ले लिया, उसमें ले लिया। लेकिन जब ओलंपिक की बारी आई तो रियो ओलंपिक में वो उस मेडल से आपके थर्ड पॉइंट थर्ड प्लेस से ब्रॉन्ज मेडल से पॉइंट वन फाइव पॉइंट से रह गई, ठीक है। तो ये बहुत ही दुखदाई न्यूज़ थी, मैंने भी सुनी तब, मुझे तो बहुत ज़्यादा उम्मीद थी। The book the secret chords has been authored by whom. तो द बुक सीक्रेट कॉर्ड किसने, किसके द्वारा लिखी पूछ रहा है। तो जो बुक है किसके द्वारा लिखी ये भी आपको याद करके जाना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये सब चीज़ें। तो यहाँ पर जो हो जाएगा द सीक्रेट कॉर्ड आपकी गेरल्डिन ब्रुक्स, ठीक है, B is the right answer. तो इसने इन्होंने लिखी थी। तो ये थे हमारे आज के फिफ्टी क्वेश्चंस। आगे के क्वेश्चन मैं नेक्स्ट पार्ट में लेकर आऊँगा, क्योंकि वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबी हो जाएगी अगर मैंने सारे क्वेश्चन इसी वीडियो में बना दिए। तो, तो आप अपनी तैयारी करते रहिए, और आपकी कोई भी क्वेरीज या फिर कोई भी आपके क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बता सकते हैं, वरना हमारा एक इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम अकाउंट है, वहाँ पर आकर आप हमें बता सकते हैं आपकी प्रॉब्लम, उसको फॉलो कीजिए। वहाँ पे मैं डेली कोई ना कोई क्वेश्चंस, कोई ना कोई अपडेट, कोई ना कोई न्यूज़ आपको डालता रहता हूँ। और अपना एक टे-, telegram चैनल भी है Physical Educationist, उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा नीचे, उसको भी फॉलो कीजिए ताकि आपको कोई भी अपडेट आपकी नहीं छूटे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.